हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham E classes में। आज की जो हमारी क्लास है उसके अंदर हम जीके और जीएस के mix top thirty very very important question discuss करने वाले हैं, जो कि आपके army gd, clerk, tradesman, technical सभी एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट साबित होंगे। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको ज़रूर हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या टोटल तीस है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं पच्चीस प्लस क्वेश्चन राइट करने का। सभी विद्यार्थी टेस्ट कंप्लीट लगाएंगे। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, इस प्रश्न का आंसर करिए। रक्त में कौन सी धातु पाई जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। ऑप्शन है एल्यूमिनियम, तांबा, चांदी, लोहा। जल्दी से आंसर करिए। तो आंसर मैच करिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है आयरन, आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। देखिए, रक्त में एक हार्मोन पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन। क्लियर? रक्त में हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन में लोहा विद्यमान होता है, जिसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने स्क्रीन पर, दालें किसका अच्छा स्रोत होती हैं? कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, प्रोटीन, विटामिन। तो देखिए ऑप्शन सी जो आंसर दे रहे हैं प्रोटीन, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। दालें प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत होती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? Who invented the telephone? Very very important. Option है Martin Cooper, J L Baird, Graham Bell, Edward Teller. Answer match करिए। जो भी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं ग्राहम बेल, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल के द्वारा किया गया। साथ में मार्टिन कूपर भी ध्यान रखना है। मार्टिन कूपर ने मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किया है। मोबाइल फ़ोन का आविष्कार मार्टिन कूपर ने किया है। जे एल बेयर्ड ने किसका आविष्कार किया है? तो टेलीविज़न का आविष्कार किया है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए सामने स्क्रीन पर, दूध की शुद्धता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? Which instrument is used to measure the purity of milk? Option है हाइड्रोमीटर, लैक्टोमीटर, हाइग्रोमीटर, स्पेक्ट्रोमीटर। तो यहाँ पर जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है लैक्टोमीटर, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। हाइड्रोमीटर भी ध्यान रखिएगा, इसमें हम जल का घनत्व मापते हैं। जल का घनत्व मापने के लिए हाइड्रोमीटर और जल की आर्द्रता मापने के लिए, ह्यूमिडिटी मापने के लिए हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं।
फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? Which is the longest cell in the human body? Option है तंत्रिका तंत्र, यकृत, अग्नाशय, माइक्रोप्लाज्मा। तो देखिए सबसे लंबी कोशिका की अगर हम बात करेंगे तो हमारा आंसर रहेगा नर्वस सिस्टम यानी कि तंत्रिका तंत्र। अगर आपको बोलता सबसे लंबी ग्रंथि कौन सी है तो आपको यकृत आंसर करना था, राइट। अग्नाशय क्या है? दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, दूसरी बड़ी ग्रंथि है, इसे मिश्रित ग्रंथि भी बोला जाता है। यह अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों ही प्रकार से काम करती है। माइकोप्लाज्मा क्या है? सबसे छोटी कोशिका है, सबसे छोटी कोशिका है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए आपके सामने स्क्रीन पर, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? When is national technology day celebrated? Option है आठ अप्रैल, ग्यारह मई, ग्यारह जुलाई, पाँच जून। आंसर मैच करिए, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। साथ में ग्यारह जुलाई ध्यान रखिएगा, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को, विश्व जनसंख्या दिवस। पाँच जून को मनाते हैं विश्व पर्यावरण दिवस, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन गुरु अर्जुन देव, गुरु रामदास, गुरु गोविंद सिंह या फिर गुरु नानक देव। जल्दी से इस प्रश्न का आंसर करिए। Who founded the city of Amritsar? Option आपका बी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, गुरु रामदास ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी। गुरु गोविंद सिंह आपको पता है सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे, इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। गुरु नानक देव सिखों के पहले गुरु थे, ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा सामने स्क्रीन पर, इंडिया गेट कहाँ स्थित है? मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता। और देखिए हमारा जो ये वाला चैनल है shubham e classes, ये हमारा आर्मी को समर्पित है। अगर आप इसके अलावा अदर डिफेंस की तैयारी करते हैं, जैसे आप दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के फॉर्म निकले हैं, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल के, right, Delhi police head constable के फॉर्म निकले हैं, या फिर आईटीबीपी की तैयारी करना चाहते हैं, या फिर आप सीआईएसएफ की तैयारी करते हैं, राइट, बीएसएफ और जितने भी डिफेंस के अदर फॉर्म निकलते हैं, अगर आप उन सभी की तैयारी करते हैं या फिर करना चाहते हैं तो हमारा दूसरा चैनल है shubham e classes 2.0, आप उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, उस पर हमारी अब क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं।
उससे पहले कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप आर्मी के अलावा इनमें से अदर और किस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उसी के हिसाब से हमारी आने वाले दिनों में क्लासेस स्टार्ट होंगी। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर करिए। इंडिया गेट कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया है दिल्ली, उन सभी का आंसर करेक्ट है। और मुंबई में भी ध्यान रखिएगा, गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है, gateway of India. Question number nine आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? In which direction does the earth rotate on its axis? तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन गलत हो सकते हैं। देखिए, पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूरब दिशा की ओर घूमती है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी करेक्ट आंसर है। जिन्होंने पूरब से पश्चिम आंसर किया है उनका आंसर गलत है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए जी सामने स्क्रीन पर। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है। ऑप्शन है लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू, स्वामी दयानंद सरस्वती। ऑप्शन बी जो आंसर दे रहे हैं बाल गंगाधर तिलक, उनका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, देवनागरी किस भाषा की लिपि है? इसका आंसर कर दो। ऑप्शन है पंजाबी, उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी। Devanagari is the script of which language? तो देवनागरी जो है यह आपकी हिंदी भाषा की लिपि है। ऑप्शन आपका यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? देखिएगा पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? गुरुमुखी है, ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? How many balls are there in the Olympic flag? और ये जितने भी गोले हैं ये अपने अलग-अलग देश को रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो आंसर दे रहे हैं पांच, उन सभी का आंसर करेक्ट है। ओलंपिक ध्वज में टोटल पांच गोले होते हैं, या फिर इनको हम रिंग्स भी बोलते हैं। टोटल पांच रिंग्स होते हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रसिद्ध मोती मस्जिद किस नगर में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन भी है। ऑप्शन देख लीजिएगा, श्रीनगर, आगरा, जयपुर, फतेहपुर सीकरी। देखिए मोती मस्जिद जो है यह दो जगह है। एक आपको मोती मस्जिद दिल्ली में भी देखने को मिलेगी, तो यहाँ पे दिल्ली तो ऑप्शन में नहीं है। और दूसरी जो मोती मस्जिद है वो कहाँ पे है? आगरा में है, आगरा की मोती मस्जिद। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए आपके सामने स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा नदी की सहायक नदियाँ हैं? ऑप्शन है कोसी, गंडक, यमुना, उपरोक्त सभी। Which of the following are tributaries of rivers Ganga? Option D correct answer रहेगा, कोसी, गंडक और यमुना ये तीनों ही गंगा नदी की सहायक नदियाँ हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए आपके सामने, सबसे पहले मानव द्वारा किस धातु का प्रयोग किया गया था? ऑप्शन है तांबा, सीसा, जस्ता, लोहा। क्या आंसर करोगे? अगर आप सभी ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं तांबा, आप सभी का आंसर करेक्ट है। सोलह नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं आपके सामने स्क्रीन पर, नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh, Uttar Pradesh. In which state is Nalanda university located? तो देखिएगा, सबसे पहले पता होना चाहिए नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो कुमार गुप्त ने। कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी और ये कहाँ पे है, तो बिहार में है। ऑप्शन ए करेक्ट है। दूसरा क्वेश्चन बनता है, नालंदा विश्वविद्यालय को किसने नष्ट किया था? तो ये भी ध्यान रखिएगा, बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने स्क्रीन पर, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? Which is the brightest planet? Budh, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो भी आंसर दे रहे हैं शुक्र, उन सभी का आंसर करेक्ट है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए सामने, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? When was the Ghadar party founded? जल्दी से आंसर करिए। तो देखिए गदर पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। पहला क्वेश्चन ये बनता है, सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। किसने की थी? लाला हरदयाल ने की थी। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। क्लियर है? और कब की थी? तो 1913 में। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए जी आपके सामने, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कब पारित हुआ था? When was the Quit India Movement resolution passed?
सही जवाब ऑप्शन बी रहेगा, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ था। 20 नंबर क्वेश्चन देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर, मानव रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितना प्रतिशत होती है? एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है ये वाला, सभी का आंसर करेक्ट आना चाहिए। Human blood volume is what percentage of body weight? Option B perfect answer रहेगा seven percent. Question number twenty one, calciferol किस विटामिन का रासायनिक नाम है? Calciferol is the chemical name of which vitamin? Option C correct answer है, विटामिन डी का रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। विटामिन बी का भी पता होना चाहिए, थायमिन। विटामिन सी का आपको पता है एस्कॉर्बिक एसिड, और विटामिन ई का क्या है? टोकोफेरॉल। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the National Institute of Nutrition located? Pune, Nashik, New Delhi, Hyderabad. क्या आंसर करोगे? राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ स्थित है? बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा आपका यहाँ पे option D Hyderabad. Question number 23 देखिए जी सामने, भारत का प्रमुख तेल शोधन संयंत्र डिगबोई किस राज्य में है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आंसर सभी का सही चाहिए। गुजरात में, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल या फिर असम में? आंसर करिए जल्दी से। सही जवाब ऑप्शन डी रहेगा, असम में स्थित है। 24 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, सोडियम क्लोराइड किसका रासायनिक नाम है? What is the chemical name of sodium chloride? साधारण नमक, बेकिंग सोडा, वॉशिंग सोडा, संगमरमर। तो देखिएगा सोडियम क्लोराइड का सूत्र होता है NaCl, जो कि साधारण नमक का रासायनिक नाम है। बेकिंग सोडा और वॉशिंग सोडा भी पता होना चाहिए। बेकिंग सोडा होता है sodium bicarbonate NaHCO3। Washing soda होता है सोडियम कार्बोनेट Na2CO3। और साथ में संगमरमर आपको पता होना चाहिए calcium carbonate CaCO3।
25 नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? सबसे सिंपल प्रश्न। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को बोलते हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर है। 26 नंबर क्वेश्चन देखिए, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? Durand Cup is related to which sport? Hockey, badminton, cricket, football. बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा option D football. Durand Cup का संबंध फुटबॉल से है। क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? चलिएगा 27 नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? When is international labour day celebrated? 1 मई, 1 दिसंबर, 7 अप्रैल, 22 मार्च। तो देखिएगा 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। 7 अप्रैल को पता होना चाहिए विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं, वर्ल्ड हेल्थ डे। और 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस, world water day. Question number 28 आपके सामने स्क्रीन पर, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? Kaziranga national park is in which state? Uttarakhand, Mizoram, Sikkim, Assam. और देखिएगा एक क्वेश्चन और बनता है काजीरंगा वाले उद्यान से कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है? एक सींग वाले गैंडे के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? तो काजीरंगा। और ये कहाँ पे है? तो असम में है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ चलते हैं। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? In which year was the train started in India? Answer match करिए, जो भी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं 1853 आपका आंसर करेक्ट है। और ये आरंभ हुआ था लॉर्ड डलहौजी के समय में, ये भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 30 है आज का लास्ट क्वेश्चन, और इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क का है, होमवर्क लेकर जाइएगा, पहले इसका आंसर करिए। क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? Which is the smallest state of India in terms of area? Nagaland, Sikkim, Arunachal Pradesh, Goa. तो देखिए क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो यहाँ पे जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है गोवा, उनका आंसर करेक्ट है। और जनसंख्या के अनुसार सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो सिक्किम है।
क्लियर है? चलिए तो यहाँ पे आपके टॉप थर्टी जीके और जीएस के मिक्स क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा और तीन प्रश्नों में आज आपने कुल कितने क्वेश्चन करेक्ट किए हैं। ये क्वेश्चन होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और कमेंट बॉक्स में यह भी कमेंट करिएगा कि आप आर्मी के अलावा अन्य किस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, जैसे सी I S F हो गया आपका, I T B P हो गया, B S F, S S C G D या फिर दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल या फिर अदर। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि हम इसको देखते हुए भी अपने दूसरे चैनल पे क्लासेस स्टार्ट कर सकें। चलिए मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।